Hello everyone, coordination compound की जो यूनिट है उसमें जो आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Chelates एंड ऑक्सीडेशन स्टेट्स। ये दोनों ही topic exam point of view से भी इम्पोर्टेंट है, इन पे काफ़ी बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जो फर्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करें Chelates, तो किलेट भी क्या होते हैं, एक तरह के कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ही होते हैं। बट ये अदर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से कैसे डिफर होते हैं कि जो किलेट कंपाउंड है उनमें कम से कम एक मल्टीडेंटेट बहुदंतुक लिगैंड उपस्थित होता है। और बहुदंतुक लिगैंड क्या होते हैं आप सभी जानते हैं, वो लिगैंड जिनमें क्या हो, एक से ज़्यादा दाता परमाणु उपस्थित हो। अब एक से ज़्यादा अगर डोनर एटम होगा तो क्या करेगा बहुदंतुक लिगैंड, जो आपका सेंट्रल मेटल एटम है उससे क्या बनाएगा, एक से ज़्यादा बॉन्ड बनाएगा। और जब एक ही लिगैंड एक से ज़्यादा बॉन्ड बना रहा है तो वहाँ पे क्या बनेगी, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर या एक वलय बनेगी। तो इस तरह के रिंग लाइक स्ट्रक्चर वाले जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं उनको हम क्या बोलेंगे, Chelates बोलते हैं। और इस प्रोसेस को क्या बोल देंगे, किलेटीकरण। अब बात यह है कि Chelates भी क्या है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ही, जैसा कि हम पढ़ रहे हैं। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की तो हम पूरी यूनिट ही डिस्कस कर रहे हैं। ऐसा क्या रीज़न है कि Chelates को हम एज ए टॉपिक अलग से ही डिस्कस हमें करना पड़ रहा है? तो उसका मेन रीज़न होता है Chelates की स्टेबिलिटी। कि Chelates क्या होते हैं, अदर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के कंपैरिजन में काफ़ी हाईली स्टेबल कंपाउंड होते हैं। और इनकी स्टेबिलिटी का रीज़न क्या है, इनकी स्ट्रक्चर कि अभी हमने देखा कि इनके स्ट्रक्चर में क्या होता है, क्या बनती है, एक वलय बनती है, एक बने एक से ज़्यादा बने, वो डिपेंड करता है कि आप वहाँ पे कितने मल्टीडेंटेड लिगैंड प्रेजेंट हैं। तो जो वलय जैसी संरचनाएं होती हैं इनके कारण इनके वलय क्या होगी, स्थायी होगी। और दूसरी चीज़ क्या है कि आप खुद ही देखिए कि जब मल्टीडेंटेड लिगैंड है तो क्या कर रहा है, सेंट्रल मेटल एटम से एक से ज़्यादा बॉन्ड बना रहा है। वहीं अगर मल्टीडेंटेड की जगह क्या हो, सारे मोनोडेंटेड लिगैंड हो, तो क्या होगा आपको, अगर आपको मोनोडेंटेड लिगैंड को सेपरेट करना है सेंट्रल मेटल एटम से तो आपको क्या करना होगा, लेस एनर्जी देनी पड़ेगी, because वहाँ पे क्या है, एक ही कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बन रहा है। लेकिन आपको मल्टीडेंटेड लिगैंड को अगर सेपरेट करना है कंपाउंड से तो क्या करना पड़ेगा आपको, मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी, because multidentate ligand क्या कर रहा है, एक से ज़्यादा बॉन्ड बना रहा है, तो आपको ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी।
तो इस तरह से वलय जो होती है और इनकी जो स्ट्रक्चर होती है उसके कारण Chelates क्या होते हैं, काफ़ी हाईली स्टेबल होते हैं। अब जैसे कि हमने अभी बताया कि स्टेबिलिटी किसके कारण है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर के कारण। तो कोई भी कंपाउंड में जितनी ज़्यादा वलय लाइक स्ट्रक्चर होंगी उतना ही वो कंपाउंड क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा। जैसे कि हमें एक एग्जांपल यहाँ पे देखें कि मैग्नीशियम का जो ई डी टी ए के साथ कॉम्प्लेक्स होता है, इथाइलिन डाइअमीन टेट्रा एसिटेटो जो लिगेंड है, जिसे शॉर्ट में ई डी टी ए लिखते हैं, जिसको आपने लास्ट लेक्चर की टेबल में भी देखा होगा, वो क्या उसके कॉम्प्लेक्स में क्या होती है, फाइव रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनती है। तो जब पांच रिंग बन रही तो आप खुद ही सोचिए वो कितना ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड हो जाएगा। जैसे हम ई डी टी इसकी है यहाँ पे स्ट्रक्चर देखें तो आपको दिख रही होंगी यहाँ पे कितनी रिंग्स बन रही है, फाइव रिंग्स बन रही है। थ्री रिंग्स तो आपको प्लेन में दिख रही होंगी और टू रिंग्स एक अबोव और एक बिलो दिख रही होगी। और एक रिंग किसके साथ बन रही है यहाँ पे, इथाइलिन डाइअमीन के साथ, जिसमें कि डोनर एटम क्या है, दोनों नाइट्रोजन है। और फोर रिंग बन रही है आपकी एसिटाइल एसिटोनेटो लिगेंड के साथ। तो इस तरह से ये इस कंपाउंड की स्ट्रक्चर होती है। इसी तरह एक दूसरा आप किलेट कंपाउंड की स्ट्रक्चर यहाँ देख रहे होंगे, जो कि इथाइलिन डाइअमीन के साथ कॉपर का कॉम्प्लेक्स है। तो इसकी स्ट्रक्चर में भी आप देख रहे होंगे कितनी रिंग प्रेजेंट है, दो रिंग प्रेजेंट है जो कि फाइव मेंबर। तो ये भी एक इस तरह से आपके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की स्ट्रक्चर्स को, सॉरी किलेट कंपाउंड्स की स्ट्रक्चर कुछ होती है। अब हम किलेटी कंपाउंड की आपस में स्टेबिलिटी की बात करें तो कुछ किलेट क्या होते हैं जिनमें क्या होता है कि जो होते हैं पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, मीन्स कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड उनमें होते हैं। और जब कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड होगा तो वहाँ पे क्या होगा, रेजोनेंस। और रेजोनेंस जब भी होता है तो आप सभी जानते हैं कि क्या होती है, कंपाउंड की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो अगर किसी कंपाउंड में कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड प्रेजेंट है या मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट है तो ऐसे कंपाउंड क्या होते हैं, उनकी स्टेबिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। किलेट की तो स्टेबिलिटी है ही है, साथ में उनके कॉन्जुगेशन के कारण और ज़्यादा वो स्टेबल हो जाते हैं। इस तरह के जो कंपाउंड बनते हैं वो बनते हैं पोरफायरिन लिगेंड और एसिटिल एसीटोन लिगेंड के साथ। अनदर जो रीजन हम एक दे सकते हैं किलेट की स्टेबिलिटी का वो है इनकी एंट्रोपी। कि आप जब बहुदंतुक लिगेंड वहाँ पे होगा तो नंबर ऑफ़ एटम्स ज़्यादा होंगे, जिसके कारण क्या होगी, उसकी एंट्रोपी हाई होगी और उससे उसकी स्टेबिलिटी भी थोड़ी हाई हो जाती है। जैसे आप पोरफायरिन का यहाँ पे स्ट्रक्चर देख सकते हैं कॉम्प्लेक्स की, इसमें आपको खुद ही दिख रहा होगा कि क्या है, कॉन्जुगेशन में सारे डबल बॉन्ड प्रेजेंट हैं, तो रेजोनेंस के कारण ये बहुत ही हाईली स्टेबल कंपाउंड बनाता है।
अब ये तो हो गया क्लेट। सेकंड टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे वो है oxidation state. Central metal atom की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो इस चैप्टर का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि जब तक आप मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना नहीं जानेंगे तब तक इस कंपाउंड, इस चैप्टर में आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। आप चाहे नॉमेनक्लेचर कीजिए, आप चाहे ई एन पढ़िए, चाहे आप इनकी वी बी टी पढ़िए, आपको सब में बार बार सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट डिस्कस की जाएगी। तो इसको आप बहुत ही ध्यान से समझिएगा और सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टार्ट निकाल स्टेट निकालना आप सीखिएगा। अगर हम सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो जब नॉमेनक्लेचर में हम इसको लिखते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के, तो ये कहाँ लिखी जाती है? ये नेम में मेटल के नाम के बाद लिखी जाती है और ब्रैकेट के अंदर किसमें, रोमन नंबर्स में लिखी जाती है। एल्जेब्रिक नंबर्स में नहीं लिखी जाती, किसमें लिखी जाएगी? रोमन नंबर। वो हम जब नेक्स्ट लेक्चर में नॉमेनक्लेचर डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे हम इसको डिस्कस कर लेंगे। इस लेक्चर में जो हम सीख रहे हैं वो हम सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट को निकालना सीख रहे हैं कि हम कैसे फाइंड आउट करें कि उस किसी भी मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी। तो उसके लिए एक हमने फॉर्मूला सेट किया है। ये कोई ऑथेंटिक ऐसे फॉर्मूला नहीं है, बट ये हमारी कन्वीनियंस के लिए हम इसको इस तरह से निकाल सकते हैं कि अगर हम इस फॉर्मूले में रखते हैं तो जनरली हमारी ऑक्सीडेशन स्टेट हम इजीली फाउंड आउट कर पाते हैं। तो इसमें आपको दिख रहा होगा जो हम बोल, आपने समन्वय मंडल या कोऑर्डिनेशन एंटाइटी लास्ट लेक्चर में भी आपने पढ़ी थी, तो उसमें हमने क्या पढ़ा था कि किसी भी कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में क्या क्या होता है। एक होता है सेंट्रल मेटल एटम, साथ में हम उसमें क्या लिखते हैं, लिगैंड्स लिखते हैं और उनके नंबर को हम कोऑर्डिनेशन नंबर या उपसहसंयोजक संख्या द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। और इस सारे, इन सब चीज़ों को हम एक बड़े ब्रैकेट में बंद करके लिखते हैं और उसको हम क्या बोलते हैं कि ये क्या है, समन्वय मंडल या कोऑर्डिनेशन एंटाइटी है। तो जब हमें इस धातु की ऑक्सीकरण अवस्था ज्ञात करनी है तो क्या माना जाता है कि सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट और जितने भी लिगैंड कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में प्रेजेंट है उन सब का टोटल चार्ज, इन दोनों का सम मीन्स लिगैंड्स का टोटल चार्ज और धातु की ऑक्सीडेशन स्टेट, इन दोनों का सम, इन सब का सम क्या होता है, आपकी जो समन्वय मंडल पर आवेश है उसके बराबर होता है। तो उससे ये फॉर्मूला सेट किया गया है, जिसमें आपको दिख रहा होगा जो एक्स है उसको हमने किस से वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट को। एन और जो वाई लिखे गए हैं वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? एन रिप्रेजेंट कर रहा है लिगेंड के नंबर को और वाई कर रहा है लिगेंड के चार्ज को। अब ये N one Y one, N two Y two का मतलब क्या है कि ज़रूरी नहीं ना एक कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में सारे लिगेंड क्या हों, सिमिलर हों। हमने फॉर्मूलाज पहले भी देखे हैं, आगे भी देखेंगे कि एक ही कंपाउंड में एक से ज़्यादा लिगेंड प्रेजेंट हो सकते हैं। तो जब अलग अलग लिगेंड है तो उनके नंबर और उनके चार्ज भी क्या होंगे, डिफरेंट होंगे, तो उनको हमने डिफरेंट डिफरेंट दिखा दिया है। ऐसे ही सोन अगर दो से ज़्यादा है तो हम फिर उसको और आगे बढ़ा देंगे, N three Y three, N four Y four, तो उसको हम उस अकॉर्डिंग कर लेंगे। और इन सब का जो है टोटल सम वो किसके अकॉर्डिंग है, सी। और सी क्या है यहाँ पे, आपकी कोऑर्डिनेशन एंटाइटी का चार्ज है। तो ये जो फॉर्मूला हमने लिखा है इसको हम प्रैक्टिकली करके देखें एक बार, एक कंपाउंड की ऑक्सीडेशन स्टेट हम इससे फाइंड आउट करके देखते हैं ये फॉर्मूला हमारे को कैसे हेल्प करेगा। तो यहाँ पे आपको प्लेटिनम का एक कॉम्प्लेक्स दिख रहा होगा अमीन और क्लोराइडो लिगेंड के साथ। तो इसमें सेंट्रल मेटल एटम कौन है, प्लेटिनम। तो यहाँ पे हम प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करते हैं कि उसकी इस कंपाउंड में ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। फॉर्मूला हमारा वही जो अभी हमने डिस्कस किया था, उसमें सारी चीज़ें उन्हीं को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अब यहाँ पे सी समन्वय मंडल पर आवेश है, तो ज़रा देखिए इस कंपाउंड में समन्वय मंडल पे आवेश कितना है। आपको दिख रहा होगा कि बड़े ब्रैकेट को हम क्या बोलते हैं, समन्वय मंडल बोलते हैं, और उस पर कोई चार्ज आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा। मीन्स इस कंपाउंड पर जो समन्वय मंडल है आपका, उस पर आवेश कितना है, जीरो। वो कैसा है, न्यूट्रल है। तो सी की वैल्यू हमारी यहाँ पे क्या हो गई, जीरो हो गई। इसी तरह आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कितने टाइप के लिगेंड है समन्वय मंडल में, टू टाइप्स के, एक अमीन और एक क्लोराइडो, और दोनों का आवेश अलग अलग होता है, तो हमें इनको अलग अलग रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। एक बार के लिए हम मान लेते हैं एन वन क्या है, अमीन है, और अमीन की संख्या यहाँ पे कितनी है, टू। तो इसी तरह वाई वन क्या है, अमीन का चार्ज है, और अमीन पे आप जानते हैं कि वो न्यूट्रल लिगेंड है, उस पर आवेश क्या होता है, जीरो होता है। इसी तरह सी एल, उसका नंबर क्या है, क्लोराइडो लिगेंड में की संख्या कितनी है यहाँ पे, दो है, क्लोराइडो लिगेंड पर आवेश क्या होता है, माइनस वन। अब ये लिगेंड का नेम, लिगेंड के सिंबल और लिगेंड पर चार्ज, ये तीन चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, जिसको कि हमने प्रीवियस लेक्चर में जो था एक टेबल आपके साथ शेयर की थी, जिसमें सभी लिगेंड्स के नाम, उनके चार्ज और उनके सिंबल मेंशन किए गए थे।
तो आप प्लीज़ पहले उसको अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि जब तक आपको लिगेंड्स की ये टेबल और ये सिंबल याद नहीं होंगे तब तक इस चैप्टर में आगे आप कितना ही कुछ कर लीजिए आपको कुछ नहीं समझ आएगा। जब तक आप लिगेंड्स को नहीं पूरी तरह से उन पे आप कमांड बनाते हैं, उनके नेम पर, चार्ज पर, तब तक ना आप नॉमेनक्लेचर कर पाएंगे, ना आके आप वीबीटी या ईएन कुछ भी आपको समझ नहीं आ पाएगा। तो आप पहले वो लिगेंड की टेबल अगर किसी स्टूडेंट ने याद नहीं की है तो उसे प्लीज़ एक बार याद कर लीजिए। अगर वो आपको याद होगी तो उसके बाद कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है। उसके बाद आप बहुत ही ईजिली नॉमेनक्लेचर करेंगे, बहुत ही ईजिली ऑक्सीडेशन स्टेट भी फाइंड आउट करेंगे, सब काफ़ी ईजी है उसके बाद इस चैप्टर में। तो ये आपका फॉर्मूले में हमने सारी वैल्यूज पुट कर दी। सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, इतना आप सब ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं, सब लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस जब फॉर्मूले हम ये सारी वैल्यूज हमारी लिखेंगे तो एक्स की वैल्यू जो हमें निकल के आती है वो कितनी आती है, प्लस टू। जनरली जो भी आपका होगा उसमें सेंट्रल मेटल एटम पर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस में ही होती है, तो हम उस सिंबल को जनरली रिप्रेजेंट नहीं करते। तो प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन कितनी आ गई, प्लस टू। लेकिन जब हम इसको नॉमेनक्लेचर में लिखेंगे तो हमने अभी थोड़ी देर पहले क्या पढ़ा था कि कैसे लिखी जाएगी, ब्रैकेट में और रोमन नंबर्स में। तो अगर इसको नॉमेनक्लेचर में लिखेंगे तो इस तरह से लिखेंगे। अब इसी तरह आप देखिए, आपको एक पोटेशियम के साथ फेरस का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड दिख रहा होगा। इसमें जो सेंट्रल मेटल एटम है वो कौन है, फेरस है। आपको फाइंड आउट करना आता ही है कि कौन सा सेंट्रल मेटल एटम है। कोऑर्डिनेशन एंटाइटी में जो भी सबसे पहले लिखा जाता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, सेंट्रल एटम को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो यहाँ पे किस कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, आपका फेरस रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो अब आपको सबसे पहले तो क्या पता होना चाहिए हमारे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग उसमें पुट करने के लिए कि जो आपका कोऑर्डिनेशन एंटाइटी है उस पर चार्ज कितना है। जब तक आप वो ही नहीं जानेंगे तब तक आप फॉर्मूले से एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड आउट। तो वहाँ तो न्यूट्रल था, कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे जीरो चार्ज था, बट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यहाँ जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे क्या है, कैटायन भी है और एनायन भी है। कैटायन क्या है, सिंपल कैटायन पोटेशियम है, और कोऑर्डिनेशन एंटाइटी जो है समन्वय मंडल है वो क्या है, एनायन की फॉर्म में है, क्योंकि जो बाद में लिखा जाता है वो क्या होगा, एनायन, और पहले लिखा जाता है वो कैटायन, ये आप सभी जानते हैं। तो इस पर कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे हम चार्ज फाइंड आउट करें तो आप सभी जानते हैं किसी भी कंपाउंड में टोटल पॉजिटिव चार्ज और टोटल नेगेटिव चार्ज की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। जितने पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही नेगेटिव चार्ज होगा। तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे कितना आपको दिख रहा है, कितने पोटेशियम आयन है, फोर है, और पोटेशियम आयन पे चार्ज कितना होता है, प्लस वन होता है।
तो टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना हो गया? प्लस फोर हो गया। तो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे आपका चार्ज कितना आएगा? माइनस फोर आएगा। I think ये निकालना आपको आता होगा, बट फिर भी एक बार के लिए आप इसको समझ लीजिए यहाँ पे कि कैसे आप कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे चार्ज निकालेंगे। तो अब आपको एंटाइटी पे चार्ज पता चल गया, तो अब आपकी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कितनी हो गई, माइनस फोर, क्योंकि यहाँ पे एंटाइटी पे चार्ज कैसा है, माइनस में है। अब कंपाउंड में आप देखिए कितने लिगेंड हैं यहाँ पे, एक ही टाइप के लिगेंड है, साइनाइडो। तो इसका नंबर लिखेंगे हम एन वन से कितना हो गया, सिक्स हो गया, और इस पर चार्ज कितना हो गया आपका, वाई वन से जिसको हम रिप्रेजेंट करेंगे साइनाइडो लिगेंड पे चार्ज कितना होता है, माइनस वन होता है। इन सभी वैल्यू को जब आप इसमें पुट करेंगे तो आपकी जो एक्स की वैल्यू निकल के आती है वो कितनी आती है, प्लस टू। तो आयरन पे या फेरस पे आपका कितना चार्ज होगा यहाँ पे, प्लस टू चार्ज होगा, और उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी क्या होगी, प्लस टू होगी। इसी तरह एक अनदर एग्जांपल हम लेते हैं कोबाल्ट का। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पहले लिखी गई है और जो आपका कॉमन आयन है उसको बाद में लिखा गया। तो मीन्स कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पहले लिखी गई है, मीन्स वो कैसी है, पॉजिटिवली चार्ज्ड है, और सामान्य जो आपका आयन है वो कैसा है, नेगेटिवली चार्ज्ड है। तो वही तरीका कि हम टोटल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज देख के पता करते हैं कि कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे कितना चार्ज होगा। पहली बात तो होगा किसका, प्लस का होगा। तो आप यहाँ पे देखिए जो आपका सामान्य आयन है वो कौन है, सी एल है, और उसका नंबर क्या है, ओनली वन है। तो सी एल जब वन है, एक सी एल पे कितना आवेश होता है आपका, माइनस वन। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे चार्ज कितना हो जाएगा, प्लस वन, क्योंकि टोटल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या होंगे, सेम होंगे। तो कोऑर्डिनेशन एंटाइटी पे चार्ज आपको पता चल गया, तो सी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, प्लस वन आ गई। अब आपको यहाँ दिख रहा होगा लिगेंड कितने टाइप के हैं, टू टाइप्स के हैं, एक S two O means aqua ligand है और एक C L means chlorido ligand है। तो पहले हम एन वन बात करते हैं मीन्स एक्वा लिगेंड की, उनके नंबर कितने हैं, फोर हैं। और एक्वा लिगेंड पे एस टू ओ पे आप सभी जानते हैं कैसा लिगेंड है, न्यूट्रल है, चार्ज कितना होगा, जीरो होगा। इसी तरह N two means chlorido ligand, उसके नंबर कितने हैं, टू हैं, चार्ज कितना है, माइनस वन है। तो इस सभी वैल्यू जब आप इसमें पुट करेंगे तो आपकी वैल्यू एक्स की कितनी निकल के आती है, प्लस थ्री, मीन्स कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन कित-, स्टेट कितनी है आपकी, प्लस थ्री है। तो इस तरह से इस फॉर्मूले से आप ऑक्सीडेशन स्टेट को फाइंड आउट कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का। जब तक आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना, लिगेंड्स का चार्ज, उनका नेम, सिंबल, ये सब नहीं सीखेंगे, बेसिक चीज़ें हैं, तो इनके बिना आप इस चैप्टर में आगे इसमें आगे फर्दर नहीं बढ़ सकते हैं। तो पहले आप इन चीज़ों पे कमांड बनाइए, लिगेंड्स की टेबल याद कीजिए और ऑक्सीडेशन स्टेट कंपाउंड की या उसमें सेंट्रल मेटल एटम की फाइंड आउट करना की प्रैक्टिस कीजिए। इसके लिए एग्जाम्पल आपकी बुक्स में बहुत से एग्जाम्पल हैं, आप कोई भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड उठा लीजिए और उसमें सेंट्रल मेटल एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट कीजिए। और लिगेंड के लिए जो है वो टेबल आपके साथ प्रीवियस लेक्चर में शेयर की जा चुकी है, उसकी पीडीएफ भी शेयर की जा चुकी है। अगर कोई वीडियो में कुछ विजिबिलिटी प्रॉब्लम हो तो, तो आप वो पीडीएफ में भी देख सकते हैं। तो उसको भी आप एक बार के लिए अच्छे से लर्न कर लीजिए। अब जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम इनका नॉमेनक्लेचर डिस्कस करेंगे कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं।